Hello, welcome to Guidely. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जो आपके एग्जामिनेशन मिनिमम 10 एग्जाम्स आपके आने वाले हैं, तो उसकी Expected Exams Dates कब रहेगी और उसकी जो आपके 1 जून से टाइमलाइन क्या रहने वाली है। 1 जून से बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे बैंकिंग एग्जाम के लिए बन जाते हैं क्योंकि नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो जाएंगे। जो आपका IBPS calendar release already हो चुका है, उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जून फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। साथ ही मैं आपको बोनस पॉइंट में कैसे आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ पे बहुत सारे लोग इस वीडियो को देखेंगे तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको आने वाले सारे वीडियोस यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले IBPS के जो एग्जामिनेशन है कैलेंडर में ऑलरेडी डेट्स दी गई है, उसकी आपकी टाइमलाइन क्या रहेगी, इसके बाद रेगुलेटरी बॉडीज क्या रहेगा, इसके बाद आपका LIC Assistant और SBI का भी देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। RRB PO का यहाँ पे आप देख सकते हैं 3-4 अगस्त को आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होने वाला है। इसका जो टाइमलाइन देखें 1 जून से कितने दिन बचते हैं प्रीलिम्स एग्जाम तक वो यहाँ पे लिखा गया है। 63 डेज बचेंगे। RRB clerk का यहाँ पे 10, 17, 18 अगस्त को प्रीलिम्स होगा, 70 डेज बचेंगे। IBPS clerk का ऐसे ही सेम देख सकते हैं, 84 डेज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। IBPS PO का यहाँ पे 19-20 अक्टूबर को प्रीलिम्स होगा तो 140 डेज यहाँ पे बचेंगे। उससे अब इस, इसका जो प्रिपरेशन है, सभी की प्रीलिम्स यहाँ पे कॉमन होती है, तो इसकी जो प्रिपरेशन अच्छे से कैसे कर सकते हैं, Guidely के यहाँ पे मॉक टेस्ट बहुत ही फेमस होते हैं, तो आप Guidely के मॉक टेस्ट लगाकर इसका जो रियल कंपटीशन होता है, रियल जो एग्जाम होता है, उस हिसाब से आपका Guidely के टेस्ट यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए रेगुलेटरी बॉडीज की बात कर लेते हैं। सेबी ग्रेड ए का जो आपका एग्जामिनेशन है वो जुलाई एंड में एक्सपेक्टेड है और ये डेट सारी यहाँ पे मैं कैसे इस डेट्स को बता रहा हूँ, तो आपके जो सुशील सर और आकाश सर होते हैं उनके पास इंटरनल इंफॉर्मेशन होती है, उस हिसाब से ये डेट से जो आपके जुलाई एंड में सेबी का एग्जाम होगा तो उसके लिए आपके जो टाइमलाइन में 55 टू 60 डेज यहाँ पे बच जाते हैं। RBI Grade B का यहाँ पे सितंबर फर्स्ट या सेकंड वीक में प्रीलिम्स जो फेज 1 एग्जामिनेशन हो सकता है, तो उसके लिए 90 टू 100 डेज यहाँ पे आपके बच जाएंगे। नाबार्ड का जो एग्जामिनेशन है फेज 1 वो अक्टूबर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए आप डेट्स देख सकते हैं 135 से लेके 145 डेज बच जाएंगे। LIC Assistant का आपका जो अभी एक नोटिस आपका LIC Assistant का जून एंड में आपका वैकेंसी जो है वो सबमिट करने का एक नोटिफिकेशन वायरल हो रहा था, उसके हिसाब से मान के चलिए कि आपका जो नोटिफिकेशन है वो जुलाई में देखने को मिलेगा। तो आपकी जो LIC की जो एग्जाम है वो सितंबर में हो सकती है, तो उसको लेके चल सकते हैं 90 टू 100 डेज। और SBI clerk और PO जो है वो अभी 2023 की प्रोसेस कंप्लीट होने में थोड़ी देर है, अभी रिजल्ट नहीं डिक्लेयर हुआ है SBI clerk का, तो उसकी ज्वाइनिंग सब होगा, उसके बाद आपके नई नोटिफिकेशन नवंबर दिसंबर में PO clerk का एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो उसकी भी टाइमलाइन यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको Guidely के मॉक टेस्ट के साथ साथ अच्छे से इसकी प्रिपरेशन करनी है, प्रैक्टिस करनी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Final thanks for watching.